नमस्कार, कैपिटल टीवी की स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ रोहित कुमार। मुस्लिम कट्टरपंथियों की आक्रामकता कहीं से भी थमती नजर नहीं आ रही है। चाहे देश का कोई भी कोना हो, उनके हौसले बुलंद हैं। ना कानून का कोई भय, ना ही पुलिस का कोई डर। जब मन करे पत्थरबाजी करो, जब मन करे हुड़दंग मचाओ। पुलिस भी इनके बीच नहीं पड़ना चाहती। यही कारण है कि ये खुद को खलीफा समझ बैठे हैं और आए दिन हिंदुओं को अपना निशाना बनाते रहते हैं। Rajasthan के Jodhpur से एक ताजा मामला सामने आ रहा है, जहां एक बार फिर कट्टरपंथियों ने अपना असली और खौफनाक चेहरा दिखाया है और हिंदुओं को अपने निशाने पर लिया है। क्या है Jodhpur से जुड़ी ये पूरी खबर जिसने पूरे इलाके में हिंदू मुस्लिम टेंशन को एक खौफनाक रूप दे दिया है? बात करेंगे आज की स्पेशल स्टोरी में, साथ ही बात करेंगे ऐसी ही कुछ और खबरों के बारे में। Jodhpur में सांप्रदायिक टेंशन, हिंदू मुस्लिम आमने सामने, जमकर हुई पत्थरबाजी, हिंदुओं को बनाया निशाना। पूरी खबर Rajasthan के Jodhpur से सामने आ रही है, जहां एक विवादित जमीन पर अवैध निर्माण को लेकर दो समुदाय आमने सामने आ गए। इसके बाद दोनों पक्षों में कई घंटों तक ईंट पत्थर चले। इस दौरान एक पक्ष ने दूसरे पक्ष के घरों पर पथराव किया, साथ ही दुकान में आगजनी की। मौके पर पहुंची पुलिस ने हालात काबू करने की कोशिश की तो उपद्रवियों ने पुलिस टीम पर पेट्रोल बम से हमला कर दिया। इसके बाद मौके पर और पुलिस बल बुलाकर हालात कंट्रोल में किए गए। घटना के बाद सुरसागर इलाके में तनाव के बाद पुलिस ने पैदल मार्च निकाला। इस दौरान उमर फारूकी मस्जिद के पास विशेष समुदाय के लोगों ने हंगामा करने की कोशिश की। इसके बाद मौके से उनको खदेड़ा गया। अब तक पुलिस ने पत्थरबाजी करने वाले 43 लोगों को गिरफ्तार किया है। बताया जा रहा है कि जिस जमीन पर अवैध निर्माण हो रहा था, उस जमीन को लेकर 15 साल पहले हिंदू पक्ष और मुस्लिम पक्ष में निर्माण ना करने को लेकर समझौता हुआ था, लेकिन पिछले दिनों मुस्लिम पक्ष ने समझौता तोड़कर निर्माण शुरू कर दिया। इसका हिंदू पक्ष ने विरोध किया। इसके बाद दूसरे समुदाय के लोगों ने ईंट पत्थरों से हमला कर दिया। अब ठीक 15 साल बाद Jodhpur के सुरसागर इलाके में एक बार फिर जमीन के लिए जंग छिड़ गई है। हालात इस कदर बिगड़े कि घंटों तक दो समुदाय के लोग एक दूसरे पर पत्थर बरसाते रहे। जिसके हाथ में जो आया वो दूसरी तरफ फेंकता रहा। किसी ने ईंट मारी तो किसी ने पत्थर फेंके, किसी ने बोतल को ही अपना हथियार बना लिया। देखते ही देखते सुरसागर इलाके की सड़कें पत्थर और ईंटों से पट गई। हालात काबू करने पुलिस की टीम पहुंची तो उस पर भी उपद्रवियों ने पथराव कर दिया। उपद्रवियों ने एक दुकान में आग लगा दी। दुकान में रखा सारा सामान जलकर खाक हो गया। उपद्रवियों ने एक शख्स के घर में भी आग लगा दी। वो पुलिस से मदद मांगता रहा, लेकिन पुलिस उपद्रवियों के आगे बेबस नजर आई।
बता दें कि Jodhpur के Sursagar थाना क्षेत्र में विवाद तब शुरू हुआ जब हिंदू पक्ष ने मुस्लिम पक्ष को Idgah के पास गेट बनाने और गाड़ियों की अवैध पार्किंग करने से रोका। इसके बाद मामला इतना बढ़ गया कि दोनों पक्षों में घंटों तक पत्थरबाजी होती रही। हिंदू पक्ष का कहना है कि मुस्लिम पक्ष जमीन पर अवैध कब्जा करना चाहता है, इसका वो विरोध कर रहे हैं। ये हंगामा जिस जमीन के टुकड़े पर कब्जे के लिए हुआ है, उस जमीन को लेकर 15 साल पहले हिंदू और मुस्लिम पक्ष के बीच एक समझौता हुआ था। इसके बाद यह तय हुआ था कि विवादित जमीन पर कोई निर्माण नहीं करेगा, लेकिन पिछले दिनों मुस्लिम पक्ष ने समझौते को तोड़ते हुए Idgah के पास विवादित जमीन की तरफ गेट खोल दिया। हिंदू पक्ष का कहना है कि यहां पर दर्जनों अवैध दुकानों के जरिए जमीन पर कब्जा करने की कोशिश की जा रही है। अब समझने वाली बात यह है कि जब दोनों समुदायों के बीच समझौता हो गया तो ऐसे विवाद की क्या जरूरत आन पड़ी। दरअसल ये विवाद ऐसे हैं जिसे जानबूझकर हवा दिया जाता है ताकि हिंदुओं को दबाया जा सके और उन्हें डराया जा सके। जानकारी के लिए बता दें कि बवाल के बाद अब तक करीब 300 से भी ज्यादा लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की जा चुकी है। करीब 40 से ज्यादा अरेस्ट किए गए हैं और बाकियों की तलाश के लिए पुलिस ड्रोन उड़ा रही है। घर घर दबिश दी जा रही है। 3 मुकदमे दर्ज किए गए हैं और कर्फ्यू से हालात बने हुए हैं। आज बाजार बंद करा दिए गए और प्रभावित क्षेत्रों में धारा 144 लागू कर दी गई। इसके साथ ही पूरे इलाके में एसटीएफ, आरएएस और आरएएससी तैनात की गई। बता दें कि इस पूरी घटना के दौरान 3 से 4 गाड़ियों को फूंक दिया गया, पुलिस पर पथराव किया गया, दुकानों में आग लगा दी गई। हालात ये हो गए कि रात को ही करीब 1000 पुलिस वाले मौके पर आ पहुंचे। फिलहाल हालात तनावपूर्ण हैं लेकिन शांत है। बता दें कि सांप्रदायिक दंगों के मामले में Rajasthan भारत के अव्वल राज्यों में से एक है। इसी साल मार्च के महीने में Rajasthan के चित्तौड़गढ़ जिले में सांप्रदायिक तनाव देखने को मिला। एक शोभा यात्रा पर हमले के बाद दो समुदायों के बीच जमकर मारपीट हुई और पत्थरबाजी भी। इस घटना में एक व्यक्ति की मौत हो गई जबकि करीब एक दर्जन लोग घायल हो गए। कई गाड़ियों और दुकानों को भी आग के हवाले कर दिया गया, जिसके बाद इलाके में सुरक्षा बढ़ा दी गई। जानकारी के लिए बता दें कि जिले के राशमी थाना क्षेत्र के पहुना गांव में मासिक दसवीं मेला निकाला गया था, जो रात करीब 9 बजे तक एक बस्ती के पास पहुंचा तो एक समुदाय ने विरोध करते हुए शोभा यात्रा में शामिल लोगों के साथ मारपीट कर ली। देखते ही देखते दोनों पक्षों में पथराव शुरू हो गया। इसमें करीब एक दर्जन लोग घायल हो गए, जिन्हें भीलवाड़ा अस्पताल ले जाया गया। इस दौरान घायल श्याम लाल छिपा की रास्ते में ही मौत हो गई। घटना के बाद उपद्रवी तत्वों ने आधी रात बाद कुछ गाड़ियां, दुकानों और वाहनों को आग के हवाले कर दिया। सूचना मिलने पर जिला पुलिस अधीक्षक पुलिस अधीक्षक सुधीर चौधरी रात को ही मौके पर पहुंचे।
जोशी ने बताया कि इस घटना में एक व्यक्ति की मृत्यु हो गई है। उन्होंने आगे बताया कि मृतक की घटना स्थल के पास ही दुकान है और जब झगड़ा शुरू हुआ तो वह भी बीच बचाव के लिए पहुंचा, लेकिन मारपीट और धक्का मुक्की से वह नीचे गिर गया और उन्हें दिल का दौरा पड़ गया। लोग उन्हें पहले घर ले गए, लेकिन हालत बिगड़ते देख उन्हें भीलवाड़ा ले जाया गया, जहां रास्ते में ही उन्होंने दम तोड़ दिया। उन्होंने आगे बताया कि मारपीट और पथराव में कुछ लोग घायल भी हो गए थे। इसके बाद गांव में भारी पुलिस बल तैनात किया गया, जो मारपीट, पथराव एवं आगजनी को लेकर परस्पर मुकदमे दर्ज कर कई उपद्रवी तत्वों को हिरासत में लिया गया। रात को ही स्थानीय विधायक अर्जुन लाल भी मौके पर पहुंच गए और लोगों के साथ समझौता कर लिया। चित्तौड़गढ़ पुलिस ने घटना को लेकर वायरल हो रहे वीडियो पर जवाब देते हुए एक्स पर लिखा था कि इस संबंध में राशमी थाना पुलिस द्वारा संबंधित धाराओं में प्रकरण पंजीबद्ध किया गया था, जिसके बाद 18 आरोपियों की गिरफ्तारी हुई थी। कुल मिलाकर Rajasthan के संबंध में यही कहा जा सकता है कि बाकी राज्यों के मुकाबले Rajasthan में मुसलमानों की जनसंख्या कुछ खास नहीं, फिर भी आए दिन कट्टरपंथी हुड़दंग मचाते रहते हैं। ऐसे में जब ये तादाद बढ़ेगी तो Rajasthan के लिए ये चिंता का विषय होगा। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए Capital TV uttar pradesh। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।